जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। अनुपम खेर bollywood के उन जाने माने कलाकारों में से आते हैं जिनकी एक्टिंग का हर कोई कायल है। ये जिस तरह की वर्सेटाइल एक्टर हैं, उनकी एक्टिंग को देखकर हर कोई बस मंत्रमुग्ध हो जाता है। अभी कुछ ही दिनों पहले कश्मीर फाइल्स आई थी, उसमें उन्होंने जो अदाकारी करी थी वो टॉप क्लास मानी गई। मतलब कि जिस तरीके से उन्होंने अभिनय किया उस मूवी में, जिस तरीके से अपने किरदार को जीवंत किया, उससे हर कोई मतलब मंत्रमुग्ध हो गया था। अब ऐसे में एक बार फिर से उन्होंने ट्विटर पर कश्मीर फाइल्स को लेकर कुछ बात कही तो एक पत्रकार से उनकी नोकझोंक हो गई। ये पत्रकार थे दैनिक भास्कर के और वो भी जवाब देने से बाज नहीं आ रहे थे। इन दोनों के बीच में जो नोकझोंक हुई उसका पब्लिक ने काफ़ी मज़े लिए, लेकिन आखिर में अनुपम खेर ने जो बातें कही वो वाकई में बताती हैं कि नहीं, कुछ ना कुछ तो बातें उन्होंने सही कही। bollywood अभिनेता अनुपम खेर की 15 जून सुबह दैनिक भास्कर के एक लिबरल पत्रकार से ट्विटर पर कहानी सुनी देखने के लिए मिली। अपने ट्वीट में अभिनेता ने राजेश साहू नामक पत्रकार को फटकार लगाते हुए कश्मीरी हिंदुओं पर हुए अत्याचार पर लेख लिखने की सलाह दी। खेर ने राजेश को कहा कि वो दूसरों को ज्ञान देने के बजाय आतंकवाद पर लिखने की कोशिश करे या उन औरतों के बारे में बताया जिनका कश्मीर में बलात्कार किया गया था। ट्विटर पर राजेश साहू को यह जवाब अनुपम खेर ने साहू के एक ट्वीट के बदले में किया, जिसमें वो कह रहे थे कि अनुपम खेर पहले पूजा पाठ छोड़ें और पहले जाकर कश्मीरी हिंदुओं के लिए सुरक्षा मांगें। ये पूरा विवाद दरअसल अनुपम खेर के 14 जून की रात किए गए ट्वीट पर शुरू हुआ। अपने ट्वीट में उन्होंने जानकारी दी थी कि मैं कल वाराणसी जा रहा हूँ। द कश्मीर फाइल्स की शूटिंग के दौरान मैंने निर्णय लिया था कि मैं उन सभी कश्मीरी हिंदुओं की आत्मा की शांति का पाठ करवाऊंगा जिनकी हिंदुओं के नरसंहार के दौरान आतंकवादियों द्वारा निर्मम हत्या कर दी गई थी। इस पूजा को त्रिपिंडी श्राद्ध पूजा कहते हैं। आयोजकों का आभार। इसी ट्वीट पर राजेश साहू बीच में कूद आए और अनुपम खेर को कहने लगे कि आपको वाराणसी आने से पहले कश्मीर जाने की जरूरत है, वहां के हालात खराब है, वहां जाकर राज्यपाल महोदय से पंडितों की सुरक्षा के लिए बात करें। इसके बाद महादेव के पास पंडितों की आत्मा की शांति के लिए पाठ भी करवाएं। अब भाई सीधी सी बात है, राजेश साहू के ट्वीट पर कई यूजर्स का रिएक्शन भी आया। उसके बावजूद खुद अनुपम खेर ने भी इस पर जवाब दिया। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा है कुछ आप भी कर लो, आप दैनिक भास्कर पत्रकार हैं, लिखिए एक लेख कि कैसे कश्मीर में पिछले 35 सालों से आतंकवादियों ने कश्मीरी हिंदुओं को बेरहमी से मारा है, उनकी माताओं बहनों के साथ दुष्कर्म किया। आतंकवाद की भी बुराई कर लो थोड़ी, जिनकी पूजा के लिए जा रहा हूं वो उनकी गोलियों के ही शिकार हुए हैं। अब देखिए, इसी के ऊपर राजेश साहू ने एक और बार बात अपनी मतलब ट्वीट के ऊपर रिप्लाई करते हुए लिखा कि हम तो लिखते ही हैं कश्मीर में अत्याचार हुआ, लेकिन कश्मीरी पंडितों के खिलाफ हुई हिंसा के वक्त वहां की तत्कालीन सरकार को दोषी आखिर क्यों ना माना जाए। आपकी फिल्म में भी चालाकी से इस हिस्से को छिपा लिया गया। आपकी फिल्म से सिर्फ नेगेटिविटी फैली है कश्मीर में भी और देश में भी। बता दें कि द कश्मीर फाइल्स के रिलीज होने के बाद से कई फारूक अब्दुल्ला जैसी हस्तियां इस फिल्म को हिंदुओं की मौत की वजह बता चुके हैं। उनके अलावा सोशल मीडिया का लिबरल समुदाय भी कभी इस फिल्म में दिखाई गई चीज़ों को हजम नहीं कर पाया। अनुपम खेर और राजेश साहू के ट्वीट के नीचे भी देख सकते हैं कई सारे कट्टरपंथियों ने अनुपम खेर को निशाना बनाते हुए द कश्मीर फाइल्स में उनकी एक्टिंग पर सवाल उठाए हैं। जाहिर सी बात है भाई, ये जो बातें थी ये बातें ऐसी थी जिनको कि पढ़कर आपको भी लगेगा कि भाई आखिर ऐसी बातें एक सभ्य समाज में लोग क्यों ही कर रहे हैं। अगर कोई शांति के लिए पाठ कर रहा है तो इस पाठ में समस्या क्या है? सरकारें अपना काम कर रही हैं और अगर नहीं करेंगी तो वो भी सबके सामने आ जाएगा। अभी हमने देखा कि पिछले कुछ समय में कितने ज़्यादा हमले बढ़े कश्मीर में, लेकिन उसके बाद से जैसे ही सेना ने कमान संभाली है वहाँ तरीके से और वहाँ पे ऑपरेशन करना शुरू हुआ है तो वहाँ पे जो लोग बैठे हैं वो बिलबिला से गए हैं। आतंकवादियों को परेशानी होना शुरू हो गई और हमले होना बंद हो गए। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।